आज का हमारे टॉपिक है मिगेल ब्लास्टिक अनीमिया this is impaired DNA synthesis during erythropoiesis में impaired DNA synthesis रहेंगी दोसद सल continue to grow without division that's why macrosides are formed large immature RBC due to deficiency of folic acid and vitamin B12, vitamin B12 and folic acid deficiency की वज़े से क्या हो जाता है impaired DNA synthesis होता है इरोत्रफोईसीज में जब रबीसी बन रही होती है तो फॉलिक एसीड और विटामिन B12 की डेफिसेंस तो मेगलोफलाश्टिक में यह होता है इंपेड डिने संथेजिस हो जाता है उसमें मैक्रोसाइट्स बन जाते हैं और इसके कमी से फॉलिक एसीड और विटामिन B12 की अब देखिए विटामिन B12 के बारे में पढ़ेंगे तो देखिए उसकी सोर्स के है सीफूड फिश मीट एग चीज और मिल्क यह सारे विटामिन विटामिन B12 के सोर्सेज है और यह उप्टेंट होता है विटामिन B12 अपनको एनिमल से और डेली रिक्वार्मेंट होती है विटामिन B12 की 2 से 4 mg और बोडी स्टोर करती है मतलब विटामिन B12 को 2 साल के लिए और उसके सिंटम्स क्या है नियूरो पैथोलोजी हो जाएगी और फॉलेट जो की है और ग्रीन लिफी वेजिटेबल से मिलता है स्पैनिच और कार्बे से मिलता है और प्लांट और इजिन होता है और उसके डेली रिक्वार्मेंट होती है 200 mg और वो चार महिने तक बोडी मे रहता और फॉलेट डेफिसेंसी अकर्स फॉस्ट तो आगे कि वी टॉलेट फॉलेट का चार महिने तिक इस्टाइन इस्टोर करता है और नो नुईो पैथी प्र्जेंट और इसमें रियूइपएति नहीं होती इसमें प्लच से रिच्ट बचसे wird कषिक धकडिन कर सेका है को p कर देगा कोई अदमी इंटेक ही गिस श्क्रिस नीड नीड इंक्रीज होगी किसी भी कारम की वज़े से तो वहाँ पर विटामिन B12 और फॉलेट की मतलब एना डेफिसेंसी हो सकती है और माल अब्सॉप्शन अब्सॉप्शन ही नहीं हो रहा जैसे कौन कौन होता है वो होता है गेस्ट्रक्टोमी कोलियाक डिजीज और ट्र बद्नीश है तो द्यूपशन द्रिजी सेलस जो की इसको शीखर ती घंटीक यह तो यहल्प करता अब्सॉप्शन ऑफ बिटामीन बीट्वल इन इलियम इल्यम अब देखेते जो आण अपने इस्टोमक की लाइं इसमें वीटामीन बीट्वल को यह यह अ जो कि intense factor मतलब है ना secret मतलब है ना secret होता है oxyntens cells of stomach और intense factor काम क्या होता है यह help करता है return B12 को absorb करने के लिए इलियम में तो अब इसके causes क्या है कि intense factor क्यों कि हो जाएगी तो atrophy of gastric mucosa gastric mucosa का mucosa की entropy होगी यह फिर gastroptomy होगी तो यहां पर अपने इंट्रेंसी वेक्टर की कमी हो जाएक और intense factor क्मी के को अनका बोलता है परनीशीश अनिम्या और इंट्रेंसी वेक्टर कहां secret होता है क्या उनका काम है और क्या हो निक्ताइब्चिक होगी होगी और हमका हमोग्यले नॉर्मलरśmy हमोग्यला संटीक हरे मामने लुपियोटेक हरे लुपिवलन खला अजिया ह्सारस सो A की ही हमोग्यलपी अमोंके बनद उप से कार अभ आपके सरो किया का और DNA synthesis हो रहा है तो उसमें growth मतलब हो रही है without division के रही है तो आपनको यहाँ पर nucleated RBC दिखेगी peripheral smear में और hypersegmented neutrophils more than six segment और hypersegmented neutrophils दिखेंगे आपनको और megaloblast दिखेंगे तो यह होता है और मतलब इंपेड डिन नसिंतेस सिंट उसमें क्या होगा आप मतलब है और वह वी किस्समें और उसमें क्या होगा मैक्रोसाइट्स बन जाएंगे जो किया है ना में ग्रोथ होगी विताओ डिवीजन और वो किस क्यों में से पॉलिक आपना प्लास्टिक अनीमिया अगला टॉपिंग पढ़ेंगा अपन थैलेशीमिया